एक शाम राजा अकबर अपने प्रिय बिर्बल के साथ अपने शाई बगीचे की सेर के लिए निकले वह बगीचा बहुत ही शामदार था चारो और हर्याली ही हर्याली थी ऐसे में राजा को जाने क्या सूजा कि उन्होंने बिर्बल से का बिर्बल हमारा मन है कि इस हारे भरे बगीचे में हम हरे गोड़े पर बैठ कर भूए इसलिए मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम साथ दिनों के अंदर हमारे लिए एक हरे गोड़े का इतिजाम करो वही अगर तुम इस आदेश को पूरा करने में असरफल रहते हो तो तुम कभी भी हमें अपनी शकल ना दिखाना से राजा वह बिर्बल दोनों वाकिफ थे कि आज तक दुनिया में हरी रंग का गोड़ा नहीं हुआ है फिर भी राजा चाहते थे कि बिर्बल किसी बात में अपनी हार स्विकार करें इसे कारण उन्होंने बिर्बल को ऐसा आदेश दिया मगर भी बिर्बल भी बहुँचा लाग थे वो भली बांती जानते थे कि राजा उनसे क्या चाहते है इसलिए वो भी घोड़ा ढूने का बहाना बनाकर साथ दिनों तक इधर उधर खूंते रहे आठवे दिन भी बिर्बल दरबार में राजा के सामने पहुँचा और बोले महराज आपकी आगया के अनुसार मैंने आपके लिए हरे घोड़े का इंतिजाम कर लिया है मगर उसके माली की दो शर्ते हैं राजा ने उस्प्ता से दोनों शर्तों के बारे में पूछा तब बिर्बल ने जवाब दिया पहली शर्त यह है कि उस हरे घोड़े को लाने के लिए आपको स्वैम जाना होगा राजा इस शर्त के लिए तैयार हो गए फिर उन्होंने दूसरी शर्त के बारे में पूछा तब बिर्बल ने का घोड़े के मालिक की दूसरी शर्त यह है कि आपको घोड़ा लेने जाने के लिए सब्ता के सातो दिन के अलवा कोई और दिन चुनना होगा ये सुन राजा है रानी से बिर्बल की और देखने लगे तब बिर्बल ने बड़ी सहजिता से जवाब दिया महराज गोड़े का मानिक कहता है कि हरे रंग के खास गोड़े को लाने के लिए उसकी ये खास शर्ते माननी होगी राजा अकबर बिर्बल की ये चतुराई भरीबा सुनकर कुश हो गए और मान गए कि बिर्बल से उसकी हार मनवाना वाके में बहुत मुश्किल है